ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। कोई भी मौजू ना हो या एजेंडा ना हो तो बात को हिंदू मुस्लिम की तरफ कैसे मोड़ दिया जाता है, इसकी मिसाल को हम भारत देश में देख सकते हैं। भारत ही एक ऐसा देश है जहां हर बात को धर्म मजहब की पस मंज़र में लिया जाता है। किसी भी मुल्क में नहीं मिलेगी ऐसी मिसाल। एक बार फिर इसका एहसास मंदिर में नमाज पढ़ने के मामले को लेकर हुआ है। खुदाई खिदमतगार तंजीम के जिम्मेदार फैसल खान अपने एक साथी के साथ मथुरा के मंदिर में नमाज अदा करते हुए तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हुई, तो गोया गोदी मीडिया को एक तरह से जोश आ गया और फिर एंकरों के जरिए चीखना चिल्लाना शुरू हुआ। अब इस अब इस मामले को फ्रांस तक जोड़ने लगे। कुछ सियासी साधुओं ने तो इसे भारत में इस्लामीकरण की साजिश बताई, तो किसी ने इस्लामी दहशतगर्दी से जोड़ा, कुछ लोगों ने इसे हिंदुत्व पर हमला बताया। पर जब हकीकत को समझने की कोशिश की गई तो मामला कुछ और ही निकला। मामले को इतना तूल दिया कि खुदाई खिदमतगार के जिम्मेदार फैसल खान को आखिर गिरफ्तार कर लिया गया। वाज़ेह रहे कि खुदाई खिदमतगार के जिम्मेदार फैसल खान और मथुरा मंदिर के पुजारी के दरमियान गुफ्तगू हुई थी और पुजारी ने ही इन्हें नमाज अदा करने की इजाजत दी थी। यह बात और है कि उस पुजारी ने अपनी जबान से फेरते हुए कहा कि मुझे नमाज के बारे में मालूम नहीं था, लिहाजा इस मामले को जिस तरह बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया और गोदी मीडिया के एंकर भारत के हिंदुओं के जज्बात को ठेस पहुंचाने की बात कर रहे थे, महज इसके पीछे भी सियासी साजिश की बात ही कही जा रही है। कई सवाल इस वक्त खड़े होते हैं कि क्या खुदाई खिदमतगार के फैसल खान को किसी ने जानबूझकर नमाज अदा करते हुए तस्वीरें वायरल करने को कहा था, जिससे मौजूदा बिहार चुनाव को एक बार फिर हिंदू मुस्लिम के जरिए इख्तियार की कुर्सी को आसानी से हासिल किया जा सकता है? या फिर यह भी कहा जा रहा है कि मथुरा काशी को एक बार फिर बाबरी मस्जिद के नहज पर लाकर अवाम को नफरत की आग में झोंक दिया जाए ताकि फिर असल मुद्दे से ही जहन को भटका दिया जाए। लिहाजा नमाज अदा करने का मामला साफ हो चुका है कि खुदाई खिदमतगार तंजीम में ना सिर्फ मुसलमान है बल्कि इसमें तकरीबन 20 से भी जायद हिंदू भी है। जब मथुरा के मंदिर में चौरासी कोस परिक्रमा करने के लिए फैसल खान और उनके दिगर साथी दिल्ली से मथुरा निकले, जिसमें हिंदू भी थे और उन्होंने पिछले कुछ दिनों से चौरासी कोस परिक्रमा के नाम से सद्भावना भाईचारा की तहरीक चलाई थी। और फैसल खान का मंदिर में दाखिल होना यह पहली बार नहीं था, इससे पहले भी अलग अलग मंदिरों में जाते रहते थे। उनके साथ उनके कई हिंदू साथी भी रहते हैं, अब भी उनके साथ नीलेश गुप्ता और आलोक रतन भी वहाँ मौजूद थे। उनके तंजीम के कारकुन हैं। 2011 में खुदाई खिदमतगार तंजीम की बुनियाद रखी गई। फैसल खान कहते हैं, शरद गांधी खान, अब्दुल गफ्फार खान ने तहरीक आज़ादी के वक्त उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार के नाम से तंजीम का क़याम अमल में लाया था, जो बाद में बंद हुई थी। इसी से मुतासिर होकर 2011 में फैसल खान ने खुदाई खिदमतगार को फिर से अमल में लाया गया। इसका असल मकसद ही हिंदू मुस्लिम भाईचारा, सद्भावना। तंजीम के तर्जुमान पवन यादव ने बताया कि भारत में किसी तरह अमन का माहौल रहे और भाईचारगी का पैगाम आम रहे, ये किसी मकसद से खुदाई खिदमतगार अपने कामों को अंजाम देता है। दोनों समाज के दरमियान लोग मंदिर मस्जिद में जाते हैं। खुद फैसल खान कई मंदिरों में जाकर पूजा पाठ में भी शरीक होते हैं। 2015 में सबका घर नाम से घर बनाया गया, जिसकी इफ्तिताह जस्टिस राजेंद्र सच्चर के हाथों अमल में आई। इस घर का मकसद तमाम मजाहिब के लोग एक जगह पर आकर रुक जाएं, तबादले ख्याल कर सकते हैं। मुल्क में जिस तरह नफरत का माहौल बनाया जा रहा है, इसे किसी तरह ख़त्म कर गंगा जमुनी तहजीब को आम करना, यही एक मकसद है इस तंजीम का, ऐसा उन्होंने बताया। ये किसी भी बाहरी मुल्क से इसे इमदाद नहीं मिलती, इस बात को भी उन्होंने वाज़ेह कहा। आपस में ही चंदा जुटाकर खिदमात को अंजाम देते हैं। फैसल खान को सभी मजाहिब का इल्म है। कुरान के साथ गीता और रामचरितमानस के भी दो है हिफ्ज़ है। पवन कुमार ने बताया कि कई मंदिरों में जब मुसलमान होकर भी रामचरितमानस के दो है फैसल खान पढ़ते हैं तो कई पंडित ताज्जुब से देखते हैं। लिहाजा अब ऐसे शख्स को यूपी पुलिस ने इनके खिलाफ आईपीसी की दफा एक सौ तिरपन ए, दो सौ पचानवे और पाँच सौ पाँच के तहत एफ I R दर्ज किया। ऐसा शख्स जो सभी धर्मों में इत्तेहाद कायम करना चाहता हो, नफरत के सौदागरों को गोया खुराक मिल गई। कहा यह भी जा रहा है कि वैसे भी भाजपा नीतीश गठबंधन को बिहार में हार का सामना करना पड़ सकता है। कुछ जगहों पर चुनाव हो चुके हैं जहां पर भाजपा नीतीश गठबंधन पर हार का खौफ तारी है। लिहाजा अब किसी तरह मजहबी तास्सुब यानी कि ध्रुवीकरण पोलराइजेशन करने के लिए मौके की तलाश में थी कि नमाज का मामला सामने आ गया। वैसे भी गोदी मीडिया तैयार बैठी थी तो मंदिर में नमाज की ही ब्रेकिंग न्यूज बनाकर सुबह शाम हिंदुत्व पर हमला कहकर माहौल को गरमाने की घटिया कोशिश कुछ फिरका परस्तों की जानिब से जरूर की गई, पर मजहबी तास्सुब का जहर असर करता दिखाई नहीं दे रहा। कोशिश तो की गई पर कुछ हद तक नाकाम ही कह सकते हैं। नमाज तो भाईचारे के मद्देनजर पुजारी की इजाजत से ही की गई थी, पर इसे दूसरा रुख दिया गया। खैर, कुछ हद तक भारत के संविधान की हिफाजत करने वाले धर्मनिरपेक्षता के पुजारी आज भी इस मुल्क में मौजूद है और जब तक अनेकता में एकता या सर्वधर्म समभाव के मानने वाले इस देश में है भारत का संविधान यकीनन महफूज रहेगा। भले ही कुछ लोग बाबा साहेब अंबेडकर के संविधान को बदलने की कोशिश करते रहेंगे और हर बार ये नाकाम होते रहेंगे। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।